Welcome to the channel Gyapan Academy. यह वीडियो आपके लिए काफी कारगर साबित रहेगा। अगर एग्जाम के पांच मिनट पहले भी इस वीडियो को आप देखते हैं तो इसी में से क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन को बहुत ही मेहनतों के बाद बनाया गया है, यानी कि बहुत सारा क्वेश्चन रहेगा। आप सुने होंगे एक बात कि एक तीर से दो निशाना होता है, लेकिन यहां एक तीर से सात आठ निशाना होगा, यानी कि क्वेश्चन सात आठ रहेगा लेकिन आंसर उसका सिर्फ यही होगा। इस वीडियो में सिर्फ यही देखोगे। अगर पांच मिनट पहले अगर आप इस वीडियो को एग्जाम देने से पहले देख लेते हैं तो आपका एग्जाम में हर एक क्वेश्चन एसएसटी का सॉल्व हो जाएगा, यानी सोशल साइंस का सॉल्व हो जाएगा। तो बिना देर के चलते हैं वीडियो देखने। देखिए यहाँ जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये देखिए बहुत ही मेहनतों के बाद ये बनाया गया है, आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और ये जो आंसर सेट किया गया है बहुत सारे क्वेश्चनों का जवाब है, यानी प्रश्न कोई भी हो उत्तर तो सिर्फ यही होगा। देखिए कितना प्रश्न का उत्तर सिर्फ एक इसमें पूरा का पूरा छिपा हुआ है। देखिएगा कैसे यहाँ लिखा है कि जर्मनी के एकीकरण में बाधाएं क्या थी। अगर ये क्वेश्चन आपको एग्जाम पेपर में देखने को मिले, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का वर्णन करने को मिले, जर्मनी का एकीकरण क्या है, या फिर जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका है, या फिर जर्मनी के एकीकरण कैसे संभव हुआ, ये पांच सात जितना भी क्वेश्चन है अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन अगर दिख रहा है, जर्मनी से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपको दिखे तो आप डायरेक्ट आंसर यही लिखेगा। देखिए आंसर यहाँ पे है क्या, हम देखते हैं। लिखे हैं जर्मनी लगभग 300 राज्यों में क्या हुआ था, टूटा हुआ था और इसका एकीकरण करना काफी मुश्किल था। आप बताइए कि 300 राज्यों को एक करना काफी मुश्किल काम हो जाता है, लेकिन नेपोलियन ने ये इतना प्रतापी एक तरह से बोले तो राजा बना कि 300 राज्यों को उनतालीस राज्यों में बदल दे, यानी कि उनतालीस राज्यों को एकीकृत करने के बाद से प्रसा का शासक विलियम प्रथम द्वारा चुना गया चांसलर बिस्मार्क के का उद्देश्य क्या था। यहाँ देखिए जब ये उनतालीस राज्य में बदल दिया तो प्रसा का एक चांसलर था जिसका नाम विलियम, यहाँ का शासक था, उन्होंने एक प्रधानमंत्री को चुना जिसका नाम बिस्मार्क था। उसका उद्देश्य था कि ऑस्ट्रिया को जर्मन परिसंघ से बाहर निकालना, क्योंकि ऑस्ट्रिया ही सब में बाधा था। देखिए इस पूरे लेसन में अगर आपसे पूछ दिया जाए कि क्रांति का सबसे मेन मतलब विलेन कौन है, बाधक कौन है, तो मेटरनिख याद रखिएगा, क्योंकि मेटरनिख एकदम शौतन की तरह काम करता है। ठीक है, शौतन समझते हैं ना। अब देखिए क्योंकि जर्मनी के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया था और ऑस्ट्रिया का मानना था कि एकीकरण आदर्शवादी, यहां देखिए बिस्मार्क का मानना था कि जो एकीकरण होगा वो आदर्शवादी तरीके से नहीं बल्कि रक्त और लौह की नीति द्वारा अपनाई जानी चाहिए। और इसके लिए सबसे पहले बिस्मार्क ने अपनी आर्थिक नीति को सुधारते हुए अपनी सेना को क्या किया, मजबूत की और एकीकरण में जो भी बाधाएं आई जैसे कि ऑस्ट्रिया, फ्रांस और डेनमार्क, इसको बुरी तरह से हराया। ये इतना क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, अब देखिए अगला क्वेश्चन बिना लेट किए हम लोग देखते हैं।
अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है आपके एग्जाम के लिए, यहां देखिए जुलाई 1830 की क्रांति आपके एग्जाम में एकदम आएगा या फिर पूछेगा कि जुलाई की क्रांति क्या है, या फिर अब ये सब दोनों में से अगर कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आपका आंसर बस यही होगा। देखिए कैसे 1830 की क्रांति चार्ल्स दसम के शासनकाल में होता है। चार्ल्स दसम बहुत ही निरंकुश शासक था, लुई अठारहवां के मरने के बाद ये बना, ठीक है, जो बहुत ही निरंकुश शासक था। फ्रांस में उभरे राष्ट्रीयता और क्रांति को दबा रहा था। इसके अब देखो इसने अपना प्रधानमंत्री किसको बनाया, पोलिग्नेक को बनाया, जो बहुत ही निरंकुश था। समान नागरिकता को हटा करके अभिजात्य वर्ग को विशेष अधिकार देने का प्रयास किया, यानी कि सामान्य अधिकार को हटाया, अब बोला कि नहीं सबको विशेष अधिकार देना है। तो इससे क्या हो गई, जनता विरोध करने की, ये कैसा बात है, सबको बराबर अधिकार मिलना चाहिए ना, ठीक है। आप जितना इसको मन करे बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं। लोगों ने क्या किया, विरोध किया, और विरोध को दबाने के लिए फिर ये क्या दिया, पोलिग्नेक ने क्या किया, चार गो ऐसा नियम दिया, बहुत ही खराब नियम दिया, अध्यादेश जारी किया, और इस अध्यादेश के खिलाफ पेरिस में क्या हुई, 25 जुलाई 1930 में क्रांति हुई। इसी को हम लोग जुलाई उन्नीस सॉरी 1830 की क्रांति कहते हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, ये तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए कैसे, अगर आपसे पूछे कि रूस की क्रांति के कारणों की विवेचना करें, रूस में क्रांति क्यों हुई है, या फिर पूछे कि अक्टूबर की क्रांति क्या है, तो ये दोनों में से कोई भी पूछे तो यहाँ पे ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, यानी कि आपका सही आंसर यही होगा। अब ये हम थोड़ा सा इसके बारे में लिखते हैं, आपको अपने कॉपी में पूरा का पूरा एक्सप्लेन करके लिखिएगा, ठीक है। देखिए जार्ज की निरंकुशता एवं अयोग्य शासक, यहाँ इसको लिख करके और एरो तीर का निशान देकर लिखिएगा कि वहां रूस का जार बहुत ही निरंकुश था और अयोग्य था। वो क्या करता था, प्रजा के बारे में कुछ नहीं सोचता था, वो सिर्फ अपने भोग विलास से मतलब रखता था, इसके बारे में लिखेगा। फिर यहाँ पे मजदूरों की दयनीय स्थिति, रूस में मजदूरों की काफी दयनीय स्थिति है, इसके बारे में लिखेगा। कृषक की दयनीय स्थिति क्या थी, कृषक के बारे में, कृषकों के बारे में लिखना है। और यहाँ पे एक और लिख सकते हैं आप, यहाँ पे जो लिखा है औद्योगिकरण की समस्या पर वाणिज्य नीति, ये भी आप लिख सकते हैं इसके बारे में भी। और एक और हो सकता है रूसीकरण की नीति, ठीक है। यहाँ रूसीकरण की नीति क्या है आपको पता होना चाहिए कि ऐसी नीति रूस के शासक वहां बोला कि रूस में सिर्फ इसी धर्म और इसी जात के यहाँ पे जो भी संस्कृति चलता है हर जगह पूरा का पूरा रूस का ही संस्कृति लोग मानेंगे, इसी को कहते हैं रूसीकरण की नीति, जिससे कि लोग क्या हो गए, गुस्सा हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। खूनी रविवार क्या है, ब्लैडी संडे, बहुत ही डेंजरस ये मामला था, ठीक है। रूस की जनता ने अपने शासकों के खिलाफ रोटी दो के नारा लगाते हुए सेंट पीटर्सबर्ग के महल की तरफ जा रहे थे, ठीक है। रूस के जार सेना ने क्या किया, जुलूस पर क्या कर दिया, गोलियां चलवा दी, जिसके कारण हजारों लोगों की जान चली गई। और इस दिन चूंकि रविवार था इसीलिए इस दिन को क्या बोलते हैं, खूनी रविवार बोलते हैं। ये आप रट लीजिएगा क्योंकि ये एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आपसे एग्जाम में पूछे भूमंडलीकरण क्या है, या फिर पूछे वैश्वीकरण क्या है, या फिर ये क्वेश्चन पूछे कि भूमंडलीकरण के कारण आम लोगों के जीवन में आने वाले परिवर्तन को स्पष्ट करें, तो देखिए भूमंडलीकरण क्या है। अगर मान लीजिए कि दूसरे देश में व्यापार हो रहा है और भूमंडलीकरण के वजह से सब देश का व्यापार एक, एक बाजार चुना गया मेन, जहां पे सभी देश क्या करेंगे, आकर के व्यापार करेंगे। इससे फायदा भी है और नुकसान भी है। देखिए यहाँ देखते हैं भूमंडलीकरण क्या है। भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से संपूर्ण विकास विश्व का अर्थव्यवस्था, यानी पूरे विश्व का, ठीक है, अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना, पूरा विश्व का जितना भी आर्थिक व्यवस्था है सबको एक करना है, ठीक है। यहाँ का सामान अमेरिका में जा सकता है, अमेरिका का सामान यहाँ भी मिल सकता है, यही भूमंडलीकरण है। और भूमंडलीकरण के कारण जीवनोपार्जन के क्षेत्र में काफ़ी बदलाव है। और जब ये सब होने लगा तो बताइए व्यापार क्षेत्र तो बढ़ेगा ही, आप कहीं भी जाके अपना व्यापार कीजिए, वहाँ के लोग अपने रोजी रोटी के लिए कहीं भी आ सकते हैं, ठीक है, यानी कि सब लोग समान होने लगे। भारत में रहने वाले लोगों के लिए भूमंडलीकरण के भूमंडलीकरण के दौर में रोजगार की नई नई अवसर उपलब्ध हुई और भारत में तो बहुत प्रभाव पड़ा। और क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि भूमंडलीकरण के कारण, ठीक है, भारत में क्या प्रभाव पड़ा, तो बहुत प्रभाव पड़ा। यहाँ पे हर लोग क्या कर रोजगार का सुविधा मिलने लगा। तो उम्मीद करते हो कि आपको ये समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।